तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले अर्जेंटीना के डिफेंस मिनिस्टर भारत के दौरे पे आए थे और इस दरमियान भारत और अर्जेंटीना के बीच में तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेके भी बातचीत हुआ। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अर्जेंटीना असल में इन एयरक्राफ्टों को लेके पॉजिटिव है और अर्जेंटीना के पायलटों के द्वारा दो बार एयरक्राफ्टों को फ्लाई भी किया जा चुका है। पर अर्जेंटीना के सामने सबसे बड़ा मुश्किल का बात है इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाला ब्रिटिश कॉम्पोनेंट। रिपोर्ट में दावा यह भी किया जा रहा है कि अगर भारत के द्वारा इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले ब्रिटिश कंपोनेंटों को रिप्लेस कर दिया जाता है तो अर्जेंटीना इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए तैयार है। अब दोस्तों, ऐसे में अगर भारत की तरफ से इन पार्ट्स को ना बदला जाए तो शायद भारत और अर्जेंटीना के बीच में ये डील ना हो सके, पर भारत के लिए भी इन पार्ट्स को बदलना इतना आसान नहीं। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि करीब करीब सोलह ऐसे पार्ट्स है जो कि ब्रिटिश ओरिजिन है और तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल हो रहा है और इन सभी पार्ट्स को बदलना मतलब एक बड़ा खर्चा है। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से यह भी बताया जा रहा है कि अगर अर्जेंटीना इस खर्चे को बेयर करने के लिए तैयार है तो भारत भी इन पार्ट्स को बदलने के लिए तैयार है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के जो Tejas mark one A aircraft है इसमें करीब करीब सोलह के आसपास ऐसे सिस्टम्स और सब सिस्टम्स और लाइन रिप्लेसमेंट यूनिट है जो कि संपूर्ण रूप से ब्रिटिश ओरिजिन है और अर्जेंटीना चाहता है कि इन सभी पार्ट्स को बदल दिया जाए ताकि अर्जेंटीना को डील में किसी भी तरीके का मुश्किल ना आए। बेसिकली दोस्तों, ब्रिटेन के द्वारा अर्जेंटीना के ऊपर हथियारों को लेकर प्रतिबंध लगाने के कारण कोई भी देश ब्रिटिश ओरिजिन पार्ट्स को लगा के किसी भी हथियार को अर्जेंटीना को नहीं बेच सकता। और दूसरी तरफ अब अर्जेंटीना भी अड़ गया है और अर्जेंटीना भी किसी भी तरीके के ब्रिटिश पार्ट लगे हुए हथियारों को खरीदने से मना कर रहा है। पर दोस्तों, इन पार्ट्स को बदलना भारत के लिए इसीलिए मुश्किल है क्योंकि ये एक खर्चीलू प्रोसेस जहां पे है तो वहीं पे अर्जेंटीना के द्वारा इतने भी बड़े संख्या में तेजस एयरक्राफ्टों को नहीं परचेस किया जाना है जिसके लिए भारत इन एयरक्राफ्टों के पार्ट्स को बदले। रिपोर्ट के मुताबिक अर्जेंटीना केवल पंद्रह ही ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, हालांकि बाद में और तीस एयरक्राफ्टों को खरीदा जा सकता है। लेकिन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि फॉलो ऑन ऑर्डर भी अब तक श्योर नहीं है। मतलब केवल यदि पंद्रह एयरक्राफ्टों के लिए भारत इन सोलह महत्वपूर्ण पार्ट्स को बदलता है और इसके लिए खुद खर्चा करता है तो ये खर्चा भी इन डीलों से उठाना मुश्किल हो जाएगा। और शायद इन्हीं कारणों के वजह से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से अब बताया जा रहा है कि अगर इन पार्ट्स को बदलने के लिए अर्जेंटीना के द्वारा खर्चा बेयर किया जाता है तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इन पार्ट्स को बदलने के लिए तैयार है। अब दोस्तों, इन जिन सोलह पार्ट्स का जिक्र किया जा रहा है इनमें कई सारे ऐसे पार्ट्स है जिसे बदलना भारत के लिए चैलेंजिंग हो सकता है। खास करके अगर देखा जाए तो सोलह महत्वपूर्ण पार्ट्स में सबसे महत्वपूर्ण है एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले मार्टिन ब्रेकर के इजेक्शन सीट, जबकि इसके अलावा तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के नोज कोन से शुरू करके इसके जो रिफ्यूलिंग प्रॉब है और इसमें इस्तेमाल होने वाले जो डनलॉफ के टायर है ये सभी ब्रिटिश ओरिजिन है। हालांकि बाकी के जो पार्ट्स है वो काफी छोटे मोटे पार्ट्स है जिसे कि भारत अपने खुद के स्वदेशी पार्ट्स के द्वारा बदल सकता है।
दोस्तों इजेक्शन सीट्स को बदलना बहुत बड़े चैलेंज का बात है और भारत की तरफ़ से बताया जा रहा है कि अगर अर्जेंटीना तैयार है तो इसमें आइदर रशियन ओरिजिन या फिर अमेरिकन ओरिजिन इजेक्शन सीट्स को लगाया जा सकता है। पर दोस्तों इजेक्शन सीट्स को लगाने के लिए एयरक्राफ्टों के जो कॉकपिट है उसमें बदलाव करना पड़ेगा और खाली इजेक्शन सीट्स को लगाने से ही नहीं होगा, बल्कि उसके बाद इसके बारीकी से टेस्ट को भी अंजाम देना पड़ेगा क्योंकि ये एयरक्राफ्टों के सेफ्टी इक्विपमेंटों में से एक है। और दोस्तों इसके लिए खाली खर्चा नहीं बल्कि थोड़ा समय भी लगेगा और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को भी अपने अन्य प्रोजेक्टों से फोकस को हटा के इस प्रोजेक्ट में फोकस को केंद्रित करना पड़ेगा। जबकि दूसरी तरफ़ बताया जा रहा है कि नोज कोन को लेकर भारत की तरफ़ से स्वदेशी तरीके से काम किया जा रहा है मतलब नोज कोन को बदलना शायद भारत के लिए इतना चैलेंजिंग ना हो, क्योंकि कुछ प्राइवेट कंपनियों के द्वारा भी नोज कोन के ऊपर काम किया जा रहा है। और इन फ़्लाइट रिफ्यूलिंग प्रॉप को लेकर तो भारत पहले से ही काम कर रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक इसे भी बदलना शायद भारत के लिए उतना चैलेंजिंग ना हो। पर दोस्तों, इन दोनों चीज़ों को बदलने के लिए भी एयरक्राफ्टों के डिज़ाइन में थोड़ा बहुत तो चेंज अवश्य होगा। और दोस्तों, ये चेंज करने के लिए भी थोड़ा समय लगेगा। जबकि दूसरी तरफ़ दोस्तों, इनमें जो डनलॉफ के टायर लगा हुआ है, उसे तो ऑलरेडी भारत के स्वदेशी कंपनी मतलब एमआरएफ के टायर से बदलने को लेकर काम चल ही रहा है। अब दोस्तों, यहाँ पे अर्जेंटीना के साथ डील सिक्योर करने को लेकर भारत तो तैयार है, लेकिन अगर अर्जेंटीना को तेजस एयरक्राफ्टों को खरीदना है तो अर्जेंटीना के सामने दो ऑप्शन है। आइदर अर्जेंटीना को तेजस एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले ब्रिटिश कंपोनेंटों को बदलने को लेकर खर्चा खुद बेयर करना पड़ेगा, या फिर अर्जेंटीना के तरफ़ से एटलीस्ट इतना एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भारत के साथ कमिटमेंट करना पड़ेगा, जिससे कि इन पार्ट्स को बदलने में भारत को किसी भी तरीके से नुकसान ना हो। अब इसके अलावा अगर देखा जाए तो फ़िलहाल अर्जेंटीना के सामने ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है, क्योंकि ना अर्जेंटीना स्वीडन के ग्राइपिन जैसे एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है और ना ही साउथ कोरिया के के फिफ्टी जैसे एयरक्राफ्टों को परचेस कर सकता है, क्योंकि इन सभी एयरक्राफ्टों में ब्रिटिश पार्ट लगा हुआ है और इन्हीं कारणों की वजह से इन एयरक्राफ्टों के द्वारा भी अर्जेंटीना के टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं किया गया। बाकी रहा रशिया के मिग थर्टी तो आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि लड़ाई के कारण शायद अर्जेंटीना रशिया के एयरक्राफ्टों के तहत आगे ना बढ़े और इन्हीं कारणों की वजह से जब अर्जेंटीना के तरफ़ से एयरक्राफ्टों के लिस्ट को जारी किया गया था तो इसमें मिग थर्टी फाइव की एयरक्राफ्टों का ज़िक्र नहीं किया गया था। हालाँकि अर्जेंटीना के सामने अमेरिका के द्वारा एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों का भी ऑफ़र रखा गया है, जो कि डेनिश एयरफोर्स के पुराने एयरक्राफ्ट है, लेकिन बताया जा रहा है कि अब डेनिश एयरफोर्स के इन एयरक्राफ्टों को यूक्रेन को दिया जा सकता है, जिसके कारण इसे भी अर्जेंटीना नहीं खरीद सकता। बाकी रहा अर्जेंटीना के सामने एक ऑप्शन तो वो है जंग फाइटर मतलब जेएफ सेवेंटीन एयरक्राफ्ट। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को बेचने के लिए चाइना की तरफ़ से लगातार प्रयास किया जा रहा है और आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि चाइना भी इन एयरक्राफ्टों में ब्रिटिश पार्ट्स का इस्तेमाल करता है, जो कि रिप्लेस करने के लिए चाइना तैयार है। लेकिन अर्जेंटीना के सामने चुनौती यह है कि इन एयरक्राफ्टों को अगर अर्जेंटीना खरीदता है तो अमेरिका के नाराज़गी झेलना पड़ेगा। और दोस्तों, अमेरिका नहीं चाहता है कि जेएफ सेवेंटीन के रास्ते चाइना अर्जेंटीना जैसे देशों के अंदर पेनिट्रेट करे और उसके बाद वहाँ से अमेरिका के लिए मुश्किलें पैदा करे। मतलब यहाँ पे दोस्तों, अर्जेंटीना के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन तेजस है, लेकिन Tejas Aircraft को खरीदने को लेकर अर्जेंटीना को अब कुछ महत्वपूर्ण या फिर कहे तो कड़ा डिसीज़न लेना पड़ेगा। दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे भारत और अर्जेंटीना के बीच में Tejas Aircraft को लेकर बातचीत चल रहा है और बीच के रास्ते को तलाशा जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ फ्रांस के नेवल ग्रुप की तरफ़ से भारत के सामने और एक हथियारों का ऑफ़र रख दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक नेवल ग्रुप की तरफ़ से एफ़ ट्वेंटी टॉर्पेडो का ऑफ़र भारत के सामने रखा है और खाली ऑफ़र नहीं बल्कि इसे लोकली असेंबल करने का ऑफ़र भी भारत के सामने रखा गया है। अब दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ऑलरेडी फ्रांस के एमबीडीए कंपनी की तरफ़ से भारत के सामने अपने कलवरी क्लास के सबमरीनों को लेके स्कैल्प मिसाइल के नेवल वर्जनों का ऑफ़र रखा गया है और दोस्तों, ये फ्रांस की तरफ़ से कलवरी क्लास सबमरीनों को लेकर दूसरा बड़ा ऑफ़र है। यहाँ पे जिस एफ़ ट्वेंटी टॉर्पेडो का ज़िक्र किया जा रहा है, ये असल में 533 मिलीमीटर के एक हैवी वेट टॉर्पेडो है और आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि इन टॉर्पेडो को ऑलरेडी फ्रांस की तरफ़ से ब्राज़ील के जो स्कॉर्पियन क्लास के सबमरीन है, उसमें डेमोस्ट्रेट किया जा चुका है। मतलब इन टॉर्पेडो को भारत के कलवरी क्लास के सबमरीनों में लगाना कोई बड़ा चैलेंज का बात नहीं होगा। अब दोस्तों एफ़ ट्वेंटी टॉर्पेडो को one of the best torpedo के रूप में माना जाता है और इसीलिए फ्रांस के नेवल ग्रुप का कहना है कि इन टॉर्पेडो को इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल करने के साथ साथ इंडियन नेवी के जो सबमरीन है, उसके कैपेबिलिटी कई गुना बढ़ जाएगा। जबकि दूसरी तरफ़ इन टॉर्पेडो को लोकली असेंबल करने को लेकर भी कहा जा रहा है, जिससे कि नेवल ग्रुप का कहना है कि भारत को जितने मात्रा में चाहिए उतने टॉर्पेडो भारत आसानी से अपने देश में ही असेंबल कर पाएगा। दोस्तों, ये जो एफ़ ट्वेंटी टॉर्पेडो है, इसे लेकर नेवल ग्रुप का दावा यह है कि ये छिचले पानी में मतलब कोस्ट लाइन के नज़दीक से शुरू करके डीप वाटर में भी इस्तेमाल हो सकता है। इवन जहाँ पे शिपिंग लाइन काफ़ी डेंस है, उस एरिया में भी ये डेजिग्नेटेड टारगेट को पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ हिट कर सकता है। दोस्तों, इस टॉर्पेडो में silver oxide aluminium sea water primary batteries का इस्तेमाल किया गया है, जो कि पावर के मामले में काफ़ी बेहतरीन है। और दोस्तों, ये इलेक्ट्रॉनिक प्रोपल्सन सिस्टम वाला एक ऐसा टॉर्पेडो है, जिसका वज़न करीब करीब डेढ़ टन से थोड़ा अधिक है। दोस्तों, ये छह मीटर लंबा और 533 मिलीमीटर के डायमीटर वाला टॉर्पेडो है मतलब आसानी से ये भारत के कलवरी क्लास के सबमरीनों में फिट हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो टॉर्पेडो है, ये मैक्सिमम 2000 फीट मतलब 600 मीटर के डेप्थ में काम कर सकता है, जबकि इसके मैक्सिमम रफ्तार 50 नॉट्स मतलब 93 किलोमीटर पर आवर है। मतलब ये काफ़ी रफ्तार वाला टॉर्पेडो है जो कि 50 किलोमीटर दूर तक जाके टारगेटों को एंगेज कर सकता है। मतलब दोस्तों, इसका रेंज भी काफ़ी अधिक है, जबकि दूसरी तरफ़ इसमें करीबन 200 किलोग्राम का ओवरहेड रहता है, जो कि किसी भी बड़े जहाज़ को एक ही झटके में तबाह करने के लिए काफ़ी है। पर यहाँ पे भारत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है भारत के खुद के टॉर्पेडो मतलब वरुणास्त्र टॉर्पेडो। दोस्तों 533 मिलीमीटर के टॉर्पेडो के रूप में भारत के द्वारा वरुणास्त्र का निर्माण किया गया है, जो कि डेढ़ टन का ही है और लगभग लगभग एफ़ ट्वेंटी टॉर्पेडो के जैसे ही परफॉर्मेंस वाला है। हालाँकि फ़िलहाल इसे इंडियन नेवी के सरफेस शिप में इस्तेमाल किया जा रहा है और इसका अब तक सबमरीन वर्जन नहीं बना है, लेकिन बताया जा रहा है कि किलो क्लास सबमरीन से जल्द ही इसके टेस्टिंग को शुरू किया जाएगा। ऐसे में दोस्तों F twenty torpedo Varunastra torpedo के लिए चैलेंज बन सकता है, लेकिन दोस्तों वरुणास्त्र टॉर्पेडो बनने से पहले इंडियन नेवी के जरूरतों को पूरा करने के लिए एटलीस्ट भारत को कुछ संख्या में तो इन टॉर्पेडो को परचेस अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि अर्जेंटीना और भारत के बीच में ये जो फाइटर एयरक्राफ्टों का डील है, ये संपूर्ण हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।